साथियों, एक समय था, जब लोगों ने ये मान दिया था, कि सरकार किसी भी ये आए, लेकिन देश का कुछ नहीं हो पाएगा, निराशा ही निराशा थी. आज, देश का एक एक जन, गर्व से ये कह रहा है, कि देश बदल रहा है, तेजी से आगे बढ़ रहा है. आज, दुनिया के सामने, एक ऐसा भारत है, जो बिना किसी डर, या दबाओ के, अपने हीतों के लिए अडिग रहता है. जब पूरी दुनिया, दो भिरोधी द्रुवों में बटी हो, तब भारत को, एक ऐसे देश के रूपे, देखा जा रहा है, जो द्रड़ता के साथ, मानवता की बात कर सकता है. हमारी सरकार राष्टिय हितों को सर्वों पर ही रखते हुए काम कर रही है. आज देश के पास नीतियां भी है, नियत भी है. आज देश के पास निर्णय शक्ति भी है, और निश्चय शक्ति भी है. इसलिए, आज हम लक्ष पै कर रहे हैं, उन्हें पूरा भी कर रहे हैं. आपने भी देखा है, कुछ समय पहले ही देश ने 400 बिलियन डॉलर याने 30 लाग करोर रुपिय से भी जादा के उपादों के एक्सपोर्ट का टार्गेट पूरा किया है. कुरोना के इस समय में इतना बड़ा लक्ष हासिल करना भारत के सामर्थ को दिखाता है. कुरोना के खिलाब लड़ाई को भारत अपने संसाधनों से लड़ रहा है, लगातार जीतने का प्रयास कर रहा है. आज भारत एक सो असी करोर से ज्यादा वैक्सिन डोज देने वाला देश है। आज पूरी दुनिया देख रही हैं कि इतने मुश्किल समय में भारत असी करोर गरिवों बंचितों को मुप्त राशन दे रहा है। सो साल के इस सबसे बड़े संकट में गरीब को भुखा ना सोना पड़े। इसके लिए केंद्र सरकार करीब करीब साड़े तीन लाग करोड रुपिय खर्च कर रही है। बीते वर्षों में देश ले ये देखा कि जिस तरह अपने नागरिकों का जीवन आसान बनाना भाजपांच सरकारों की डबल इंजिन की सरकारों की प्रात्विकता रही है। गरीबों को पक्के घर से लेकर सौचान लेके निर्मान तक आईश्मान भारत योजना से लेकर उजवला तक हर गर जल से लेकर हर गरिब को बैंक खाते तक ऐसे कितने ही काम हुए हैं जिनकी चर्चा अगर मैं करना शुरू करूँ तो शायद कई घंटे निकल जाएंगे। सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ हम सबका विश्वास प्राप्त कर रहे हैं देश के विकास के लिए दिन रात महनत कर रहे हैं प्राप्त कर रहे हैं